नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज की बड़ी खबरें लेकर आए हैं मुख्य समाचारों में जानेंगे दोस्तों मिमिक्री विवाद के बीच कांग्रेस पार्टी ने शेयर किया है प्रधानमंत्री मोदी का पुराना वीडियो। वीडियो वायरल हुआ है। कांग्रेस ने खोली है पोल, गोदी मीडिया में छा गया सन्नाटा। वहीं दोस्तों जानेंगे विस्तार से खबर में, एक बार फिर विपक्षी सांसद आज हुए हैं सस्पेंड। राहुल गांधी, सोनिया गांधी ने बुलाई है आपात बैठक, विपक्षी दलों के सांसद जुटने शुरू हो गए हैं। वहीं दोस्तों जानेंगे उपराष्ट्रपति धनखड़ की मिमिक्री विवाद पे आ गया है राहुल गांधी का बयान, उड़ा दी है सबकी नींद। आपको दोस्तों बताते चलें, वहीं 2024 के आम चुनाव में होने वाली है प्रियंका गांधी की एंट्री। वाराणसी से पीएम मोदी के सामने प्रियंका गांधी हो सकती हैं उम्मीदवार। वहीं अगर आप सभी भी मानते हैं कि 24 में आम चुनाव बैलेट पेपर के माध्यम से होने चाहिए और आप भी बैलेट का ही समर्थन करते हैं तो एक लाइक वीडियो को आप जरूर कीजिएगा। वहीं दोस्तों पहली बड़ी खबर की तरफ चलते हैं। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की मिमिक्री विवाद पे यहाँ पे दोस्तों अब कांग्रेस पार्टी ने पलटवार किया है। यह विवाद दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। कांग्रेस पार्टी ने करारा जवाब दिया है। अब पीएम मोदी ने लोकसभा में जब नकल उतारी थी उसका वीडियो शेयर कर कांग्रेस ने बीजेपी पर पलटवार किया है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की नकल उतारने के मुद्दों को लेकर कांग्रेस ने बीजेपी पर जोरदार पलटवार किया है। कांग्रेस ने बीजेपी के रिएक्शन को केंद्र सरकार की आलोचना के जवाब में सत्तारूढ़ दल पर 142 सांसदों के अभूतपूर्व निलंबन से ध्यान भटकाने की कोशिश करने का आरोप लगाया है। कांग्रेस पार्टी ने कहा कि अब तो गोदी मीडिया में भी सन्नाटा छा गया है और जब प्रधानमंत्री मोदी ने राहुल गांधी की मिमिक्री की थी संसद में, तब ये गोदी मीडिया कहां चली गई थी। कांग्रेस पार्टी ने प्रधानमंत्री मोदी का एक पुराना वीडियो साझा करते हुए पूछा कि जरा याद करें कि किसने की थी किसकी नकल, और वह भी लोकसभा में। दोस्तों आप सभी को बताते चलें, संसद से अब विपक्षी सांसदों के निलंबन का सिलसिला रुका नहीं है, बल्कि आज भी जारी है। आज फिर लोकसभा से दो विपक्षी सांसद सस्पेंड किए गए हैं। अब तक 143 आंकड़ा पहुंच चुका है। लोकसभा में अब मात्र 41 विपक्षी सांसद बचे हुए हैं और विपक्षी दलों का कहना है कि यहां तक कि अब बचे हुए 41 सांसदों को भी जल्द ही ये लोग सस्पेंड कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों किस प्रकार से यहाँ पे लगातार विपक्षी सांसदों पर कार्रवाई की जा रही है। तो वहीं दोस्तों दूसरी तरफ रिटायर्ड आईएएस सूर्य प्रताप सिंह ने ट्वीट किया है। दोस्तों राष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने संसद के अंदर कहा कि मेरी जाति का अपमान किया गया है, तो सूर्य प्रताप सिंह ने ट्वीट करते हुए यहाँ पर प्रतिक्रिया दी, अब जाति पर उतर आए उपराष्ट्रपति जी। अभी तक आपकी ही पार्टी कह रही थी देश में एक ही जाति है, लेकिन अब ये अलग जाति कहां से आ गई। दोस्तों आप सभी को बताते चलें, सभापति की कुर्सी पर बैठकर उपराष्ट्रपति ने यहाँ पे ये बात कही थी और सूर्य प्रताप सिंह ने इस पर तंज कसा है।
यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, सूर्य प्रताप सिंह ने जोरदार तरीके से उपराष्ट्रपति को घेरा है यहाँ पे। और इसी के साथ अगली बड़ी खबर की तरफ़ चलते हैं। इस पर वरिष्ठ पत्रकार अजीत अंजुम ने भी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने यहाँ पे तंज भरे लहजे में लिखा है, संसदीय कार्य मंत्री ने उपराष्ट्रपति की मिमिक्री को जाट के अपमान से जोड़ दिया है। काश मोदी और उनकी सरकार की यही तेवर तब भी होते जब पहलवान बेटियों को जंतर मंतर पर यूँ ही घसीटा जा रहा था। अजीत अंजुम ने यहाँ पे तंज कसा है दोस्तों। जाति वाला विवाद यही नहीं ठहरता हुआ दिखा। इस पर congress के अध्यक्ष खड़गे की प्रतिक्रिया आई। यहाँ पे उन्होंने कहा, क्या मैं कहूँ कि दलित होने की वजह से संसद में बोलने नहीं दिया जाता है? उपराष्ट्रपति धनखड़ के जाट वाले बयान पर मल्लिकार्जुन खड़गे भड़क उठे हैं। सांसदों के निलंबन को लेकर विपक्ष आक्रामक हो गया है। इस दौरान सोनिया गांधी, राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे समेत कई विपक्षी सांसद प्रदर्शन में मौजूद रहे। खड़गे ने कहा कि अब हम रुकने वाले नहीं हैं। ये लोग जाति के नाम पे अब यहाँ पे फूट डालने की कोशिश कर रहे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे का ये बयान निकल के आया है। तो दूसरी तरफ़ दोस्तों, टीएमसी सांसद जिन्होंने उपराष्ट्रपति की मिमिक्री उतारी थी, बोले हैं, पीएम मोदी ने भी उतारी थी नकल, मैं माफ़ी नहीं मांगूँगा। धनखड़ की मिमिक्री पर ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी के सांसद ने जोरदार यहाँ पे दोस्तों बीजेपी पे पलटवार किया है। इसी के साथ दोस्तों एक और बड़ी खबर की तरफ़ बढ़ते हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी अक्सर ही दोस्तों अपने बयानों को लेकर अपनी ही पार्टी को घेरते रहते हैं, पार्टी की लाइन से हटकर बयान देते हैं, जिसकी वजह से आम जनता के साथ ही विपक्षी दलों में भी गडकरी काफी लोकप्रिय नेता हैं। और अब केंद्रीय मंत्री गडकरी ने अपनी पार्टी लाइन से हटकर एक और बड़ा बयान दिया है। जी हाँ दोस्तों, नितिन गडकरी बोले हैं, मैं कभी भी बिना ड्राइवर वाली कारों को भारत में आने की अनुमति नहीं दूँगा, क्योंकि इससे कई ड्राइवरों की नौकरियाँ छिन जाएँगी, मैं ऐसा नहीं होने दूँगा। एक तरफ जहाँ अन्य बीजेपी शासित राज्यों में रोजगार की दोस्तों यहाँ पे कमी है, लोगों को नौकरियों से निकाला जा रहा है, नौकरियों से हाथ धोना पड़ रहा है, तो दूसरी तरफ उसी बीजेपी पार्टी के केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने लोगों की नौकरियों को लेकर बड़ी बात कही है और कहा कि भारत में बिना ड्राइवर वाली कारों को आने की अनुमति नहीं दी जाएगी, क्योंकि इससे उन ड्राइवरों की रोजी रोटी छिन जाएगी जो गाड़ी चलाकर अपना भरण पोषण करते हैं। और नितिन गडकरी के इस बयान की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी काफ़ी चर्चा हो रही है, लोग प्रतिक्रियाएँ दे रहे हैं और उनके समर्थन में दोस्तों ट्वीट कर रहे हैं। आप लोगों की क्या कुछ राय है इस खबर को लेकर जरूर बताइए दोस्तों अपनी भी राय कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ एक और बड़ी खबर की तरफ चलते हैं। दोस्तों राहुल गांधी की प्रतिक्रिया आ चुकी है। मिमिक्री विवाद में राहुल गांधी सिर्फ वहां खड़े वीडियो ही बना रहे थे, मोबाइल चला रहे थे, जिसके बाद उन्हें भी इस विवाद में घसीटा गया और राहुल गांधी ने इस पर अब अपनी प्रतिक्रिया दी है। दोस्तों जगदीप धनखड़ की मिमिक्री मामले में राहुल गांधी का बयान आया है। राहुल गांधी ने कहा कि हमारे 150 सांसदों को सदन से बाहर निकाल दिया गया, सस्पेंड कर दिया गया, लेकिन मीडिया उस पर कोई चर्चा नहीं कर रही है।
अडानी पर कोई चर्चा नहीं, राफेल पर कोई चर्चा नहीं, बेरोजगारी पे कोई चर्चा नहीं। हमारे सांसद निराश होकर बाहर बैठे हैं, लेकिन आप मिमिक्री पर चर्चा कर रहे हैं। राहुल गांधी ने कहा कि यह वही गोदी मीडिया है जो बाकी सभी मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करना चाहती है और ध्यान भटकाने के लिए वह सिर्फ बीजेपी के इशारे पर ही काम करती है। राहुल गांधी ने यहाँ पे जोरदार तरीके से इस पूरे मामले पर कहा कि 150 सांसदों के निलंबन पर आखिर चर्चा क्यों नहीं हो रही है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी सांसदों के निलंबन पर भड़क उठे। खड़गे बोले कि पीएम मोदी और बीजेपी देश में एकल पार्टी शासन करना चाहते हैं स्थापित। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि इसीलिए ये लोग तानाशाही रवैया अपना रहे हैं, लगातार विपक्षी सांसदों को सिर्फ सवाल पूछने पर ही सस्पेंड कर दिया जा रहा है। तो दूसरी तरफ दोस्तों अगली बड़ी खबर यूपी से निकल के आ रही है। कांग्रेस पार्टी अपना जनाधार बढ़ाने और मजबूत करने में लगी है। 24 की तैयारियां शुरू जो हो चुकी हैं। इसी क्रम में दोस्तों उत्तर प्रदेश के सहारनपुर से मोहब्बत और भाईचारे का संदेश लिए यूपी जोड़ो यात्रा की शुरुआत हो चुकी है। यूपी जोड़ो यात्रा निकाली जा रही है जो सिर्फ उत्तर प्रदेश में निकाली जाएगी। कांग्रेस पार्टी अपना जनाधार मजबूत करने के प्रयास में लगी है। राहुल गांधी भी इस यात्रा का हिस्सा बनेंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको जानकारी के लिए बताते चलें, कांग्रेस पार्टी के सूत्रों ने यहाँ पे अपडेट दी है कि जनवरी 2024 में यहाँ पे भारत जोड़ो यात्रा पार्ट दो की शुरुआत हो सकती है। राहुल गांधी इसकी शुरुआत करेंगे, जिसमें पैदल और बसों के माध्यम से यह यात्रा पूर्ण की जाएगी। ये आज की मुख्य खबरें थी दोस्तों जो इस वीडियो में आप सभी ने जानी है। वीडियो पसंद आया हो आपको तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में भी वीडियो को, जिससे कि बड़ी खबरें उन तक भी पहुंच सकें। आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।